परिद सोनु कुमार के मकान मालिक की माने तो सोनु की किसी से कोई रंजिस्त नहीं थी और वो काफी बिर्दुभासी भी था फिलाल घटा के बाद मोके पर पहुँचकर पुलिस घटना की तप्तिस में जूट गई है और अपरादियों के सुराग ढूंडने में लगी हुई है वहीं पुलिस घटना के जानकारी के लिए सिसी टीवी फुटेज को भी खंगाल रही है जिसमें कुछ तस्विरें अस्ट पस्ट हुई है किन्तु फिकप भेन से अपरादिय आने के बाद सोनु कुमार को लेकर क्यों चले गए इसका क्या कारण है या खुलकर सामने नहीं आय है और अभरन करताओं की और से कोई फिरोती की भी मांग अभी तक नहीं की गई है इस अंदर में बेवसाइक प्रतियस परद्धा की रंजिस की बातें सामने आ रही है किन्तु अभी तक इसकी पूस्टी नहीं हो पाई है इस घटना के बाद इलाके में बेवसाइक काफी औ कितने बजे की घतना है ना हम तो आया है यहां पांच बजे लेकिन आने पर पताचला कि जिए चार बजे के पहले का लगा था किसीज का दुकान थे फलकान थे फलकारत मामला तो अपूरंग काया, इस वार में कुल्ट जान कारे जोगा, इसलिए अच्छे वजे जब हम सुलने उठेका हम के मालम हुआ यह पावजी का मुठाने के लिए बोले कि लेकी टेखना सोनु के लोगे लेके चला गया क्या हो सलता है आपरांद क्यों हुआ इसका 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 आप क्यों हुआ जानकर्या में नहीं है इसका पूर्ण जान करी नहीं है वो तो ऐसा लड़का है कि किसी से उंचावाद में भी बात नहीं है उनके भाई वगएर का भी को इतरा कर देन देन का सब्सक्राइब होता है कंपीट कुलका अभीतर के लग रहा है जिसे उनकी परंद की गई है है कि अल्ब अर्षाइब है काराथ था अभीतर काली आम के लावताइब आता था झाल